साथियों, आज वन नेशन, वन फर्टिलाजर, इसके रुप में किसानों को सस्ती और क्वालिटी खाद भारत ब्रांड के तहर उपलब्द कराने की योजना है ये शुरू हो गया आज, 2014 से पहले फर्टिलाजर सेक्टर में कितने बड़े संकट थे, कैसे यूरिया की काला बाजारी होती थी, कैसे किसानों का हक छीना जाता था और बदले में किसानों को लाठिया जिल्ली पड़ती थी, ये हमारे किसान भाई भैन, 2014 के पहले के वो दिन कभी नहीं भूल सकते, देश में यूरिया के बड़े-बड़े कारखाने बर्सों पहले ही बंद हो चुके थे, क्योंकि ये के नई दुनिया खड़ी हो गई थी, इंपोर्ट करने से, कई लोगों के घर भरते थे, जेब भरते थे, इसलिए यहां कारखाने बंद होने में उनका आनंद था, हमने यूरिया की शत प्रतिशत नीम कोटिंग करके, उसकी काला बाजारी रुकवाई, हमने बर्सों से बंद पड़े देश के, छे सबसे बड़े यूरिया कारखानों को, फिर से शुरू करने के लिए महनत की है, साथ क्यों, अब तो यूरिया उत्पादन में आत्मनिर भरता के लिए, भारत अब तेजी से लिक्विड नेनो यूरिया, प्रवाही नेनो यूरिया की तरब बढ़ रहा है, नेनो यूरिया कम खर्च में अधिक प्रोडुक्शन का माध्यम है, एक बोरी यूरिया, आप सोचिए, एक बोरी यूरिया को, जिसके लिए जरुवत लगती है, वो काम अम नेनो यूरिया की एक छोटी सी बोटल से हो जाता है, ये विज्ञान का कमाल है, टेकनलोजी का कमाल है, और इसके कारण किसानों को ये उजिया के बोरे लाना, ले जाना, उसकी मेनद, ट्रांस्पोर्टेशन का खर्चा, और घर में भी जाकर के रखने के लिए जगा, इस सब मुसीबतों से मुक्ती.